हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ज्वाइन INDIAN NAVY की न्यू रिक्रूटमेंट notification के बारे में और इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में। तो फ्रेंड्स, ज्वाइन INDIAN NAVY में जो notification आपकी जारी की गई है ये फ्रेंड्स आपको देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आने के बाद फ्रेंड्स आपको जो डिटेल्स हैं इस notification की वो डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहाँ पर जाकर आप डिटेल्स को चेक कर लें। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। अभी फ्रेंड्स notification जो है वो डीएवीपी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी हुई है। जल्दी ही ये इसकी ऑफिशियल notification पर भी आपको देखने को मिल जाएगी और रोजगार समाचार में जैसे ही इसका अपडेट आएगा उसके बारे में भी हम आपको अलग से वीडियो बनाकर अपडेट करेंगे। अब यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जो notification है या अप्लाई का लिंक है वो फ्रेंड्स आपको ज्वाइन INDIAN NAVY की वेबसाइट पर जल्दी ही देखने को मिल जाएगा, जिसमें आपकी जो वैकेंसी जब आपकी जारी की गई है ये फ्रेंड्स आपके Tradesman Post के लिए है और जो ये रिक्रूटमेंट है Tradesman Skilled Post के लिए रहेगा INDIAN NAVY में। तो आपको यहाँ पर क्लियर कहा गया है recruitment of civilian personnel in Indian Navy 2023, recruitment of tradesman skill in Indian Navy, notification zero one slash दो हज़ार तेईस एन ए डी, ये आपको यहाँ पर जो है डिटेल्स दी गई है। सबसे स्टार्टिंग में आपसे कहा गया है INDIAN NAVY इन्वाइट करता है ऑनलाइन एप्लीकेशन जो कि फ्रॉम आपके एलिजिबल कैंडिडेट से ज्वाइन INDIAN NAVY की ऑफिशियल वेबसाइट से आप इसमें आवेदन कर सकते हैं Tradesman Skilled Post के लिए। सेलेक्टेड कैंडिडेट जो है फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपके जो, जो आपके हेडक्वार्टर्स हैं उनमें आपको यहाँ पर पोस्टिंग होगी, जिसकी लिस्ट आपको यहाँ पर दी गई है और एनीवेयर इन इंडिया आपकी पोस्टिंग हो सकती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ये notification है जिसके बारे में हम, हम बात करने वाले हैं। बात करते हैं फ्रेंड्स सबसे पहले इसकी वैकेंसीज की डिटेल की और इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस की। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स नीचे आने पर आपको देखिए जो वैकेंसीज है वो आपको दी गई है। जैसे ये है आपके general central service group C non gazetted industrial pay scale level 2 19,900 से 63,200 रुपये पे मैट्रिक्स आपका यहाँ पर रहेगा। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स जो वैकेंसीज है इसमें आपको सबसे पहले मिलेगा कमांड नेम, इसके बाद आपको मिलेगा डिपोट नेम और इसके बाद आपको मिलेगी डेजिग्नेटेड ट्रेड। इसमें फ्रेंड्स देखिए ट्रेड दी गई है और कौन सी ट्रेड में आपका यहाँ पर रिक्वायर्ड है वो जानकारी आपको दी गई है और कितनी कितनी वैकेंसीज हैं वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। ये डेजिग्नेटेड ट्रेड रहेंगी, नीचे आपकी ऑप्शनल ट्रेड की वैकेंसी आपकी रहती है। ऐसे ही फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो है आपका देखिए जो रिपोर्ट है वो आपको दिया गया है और वो आप यहाँ पर ऑप्शनल ट्रेड कितनी है, आपके अलावा यहाँ पर डेजिग्नेटेड ट्रेड कितनी है वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो ट्रेड वाइज और जो आपकी वैकेंसीज हैं आपके फ्रेंड्स कैटेगरी वाइज वैकेंसीज हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स नंबर ऑफ वैकेंसीज आपको मिल जाएंगी। सेकंड जो नंबर है आपका यहाँ पर नोटिस है, इसमें देखिए आपको कहा गया है पीएच कैंडिडेट कौन कौन से फ्रेंड्स Post के लिए एप्लीकेबल है उसकी जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है, जो कि आप रीड आउट कर सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आने पर आपको रिजर्वेशन क्राइटेरिया बताया गया है। तो रिजर्वेशन जो है S C, S T, O B C, E W S, P H या एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट के लिए वो गवर्नमेंट ऑर्डर्स के अकॉर्डिंग आपका यहाँ पर एप्लीकेबल रहेगा। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे एज लिमिट की बात करें तो मिनिमम जो एज है वो 18 साल, मैक्सिमम जो एज है वो 25 साल आपकी रहेगी और इसमें फ्रेंड्स एज का जो रिलैक्सेशन है वो आपको मिल जाएगा। अपर एज में friends S C, S T, O B C, ex serviceman, P H candidate, department candidate को अपर एज में छूट मिल जाती है। अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं या फिर आप ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं तो 18 से 25 साल आपका एज क्राइटेरिया होना चाहिए। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे नीचे क्रूशल डेट दी गई है जो कि क्लोजिंग डेट जो रहेगी ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म की, उस दिन तक आपका जो है वो आपकी जो एज क्राइटेरिया है वो कंप्लीट होना चाहिए। इसके बाद एग्जाम फीस की बात करें तो फ्रेंड्स आपको कहा गया है S C, S T, ex serviceman और वुमेन कैंडिडेट को छोड़कर आपको फ्रेंड्स यहाँ पर ढाई सौ, दो सौ पाँच रुपये फीस यहाँ पर पे करनी होगी, क्योंकि आप Visa, Master, RuPay card, credit card, debit card, UPI के माध्यम से आप यहाँ पर फीस जमा करा सकते हैं। अगर आप S C, S T, ex serviceman या वुमेन कैंडिडेट हैं तो कोई भी फीस आपकी यहाँ पर नहीं रहेगी। इसके बाद फ्रेंड्स फीस एक बार पे करने पर आपकी फीस रिफंडेबल नहीं है, ये आपको जानकारी दी गई है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए नेक्स्ट जो आपका पॉइंट है वो है एसेंशियल क्वालिफिकेशन का। तो यहाँ पर देखिए स्किल जो वैकेंसीज है एम्यूनेशन मैकेनिक की, इसमें फ्रेंड्स आपका मैट्रिकुलेशन पास आउट होना जरूरी है। दो साल का सर्टिफिकेट कोर्स आपके पास होना चाहिए, इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट आईटीआई जो आपके पास है वो होनी चाहिए। और जो ये आईटीआई है इलेक्ट्रीशियन में, electronic mechanic, electroplater, fitter, instrument mechanic, machinist, mechanic, communication equipment maintenance में आपका यहाँ पर होना जरूरी है। बाकी जो अदर पोस्ट है उसमें फ्रेंड्स मैट्रिकुलेशन पास आउट होना आपका यहाँ पर जरूरी है विद नॉलेज ऑफ इंग्लिश। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग है रिलेवेंट ट्रेड में वो आपका होना जरूरी है। या फ्रेंड्स अगर आपके पास अप्रेंटिसशिप नहीं है तो मैकेनिक या उसके इक्विवेलेंट आपने दो साल की रेगुलर सर्विस अगर आपने की हुई है appropriate technical branch army, navy या एयरफोर्स में आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पर दो तरीके से हैं आपके यहाँ पर, या तो आपके पास अप्रेंटिसशिप है या फ्रेंड्स आपके पास एक्सपीरियंस है आर्मी में, नेवी या एयरफोर्स में काम करने का कम से कम दो साल का, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। नेचर ऑफ ड्यूटीज क्या रहेंगी, तो आपको पोस्ट का नाम आपको यहाँ दिया गया है और इसमें जो ड्यूटीज हैं वो आपको दी गई हैं। इस पोस्ट पर रहते हुए क्या-क्या ड्यूटी आपको करनी है, क्या-क्या काम आपको करना है, वो जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है मोड ऑफ सिलेक्शन का। अब इसमें आपका जो सिलेक्शन है वो कैसे होगा। सबसे पहले फ्रेंड्स पहला जो पॉइंट है वो है स्क्रीनिंग ऑफ एप्लीकेशन। तो यहाँ पर जो Indian Navy है वो फ्रेंड्स जो रिसीव होंगे ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, उनमें से फ्रेंड्स शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा कैंडिडेट को। तो इसमें फ्रेंड्स जो शॉर्टलिस्टेड है एप्लीकेशन फॉर्म की वो आपकी यहाँ पर होगी और उसके बाद आपको बुलाया जाएगा रिटन एग्जाम के लिए। रिटन एग्जाम क्या है, तो written exam friends objective type question आपके होंगे, Bangalore English and Hindi language में होंगे। और यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आपसे कहा गया है सिंगल टेस्ट पेपर आपके यहाँ पर जो कवर होने वाले हैं इसमें आपके पाँच टॉपिक होंगे। पहला है जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, इसके फ्रेंड्स दस मार्क्स का आपका पेपर होगा।
न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड के 10 क्वेश्चन 10 मार्क्स के पेपर होंगे, जनरल इंग्लिश के 10 नंबर के, जनरल अवेयरनेस के 20 नंबर के और अवेयरनेस इन रिलेवेंट ट्रेड या फील्ड, जो भी ट्रेड या फील्ड आप सेलेक्ट करते हैं उसमें आपके जो पेपर होगा, जो क्वेश्चन आएंगे वो 50 नंबर के होंगे। तो आपका फ्रेंड्स बेसिकली 100 मार्क्स का पेपर होगा और ये फ्रेंड्स इंग्लिश एंड हिंदी दोनों ही लैंग्वेज में आपको अवेलेबल होगा और ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर आपका होने वाला है। अब ये जो टॉपिक दिए गए हैं इसमें फ्रेंड्स आपका सिलेबस क्या रहेगा और सिलेबस के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपको इंडिकेटिव सिलेबस फॉर एग्जाम आपको दिया गया है। पहला है जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग। अब यहाँ पर देखिए friends verbal and non verbal type के आपके जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं वो सारे आपके यहाँ पर कवर किए जाएंगे। जैसे एनालॉजी है, सिमिलरिटीज है, डिफरेंसेज है, space visualisation, problem solving, analysis, judgement, decision making, visual memory, discriminating observation, relationship concept, verbal and figure classification, ये सारे क्वेश्चंस आपके बनेंगे। न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड में फ्रेंड्स जो क्वेश्चंस है वो आपके whole numbers, decimal, fraction and relationship between numbers, fundamental arithmetical operation, percentage, ratio and proportion, average, interest, profit and loss, discount, time and distance, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे। जनरल इंग्लिश में फ्रेंड्स आपके देखिए इंग्लिश में vocabulary, grammar, sentence structure, synonyms, antonyms, उसके यूजेस क्या रहेंगे, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। जनरल अवेयरनेस में फ्रेंड्स आपके यहाँ पर देखिए sports, history, culture, geography, economic science, general polity, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। आपके फ्रेंड जो आपका रिलेवेंट ट्रेड या फील्ड होगा उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आपके यहाँ पर पूछे जाने वाले हैं। तो ये फ्रेंड्स आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा। इसमें फ्रेंड जो डेट ऑफ एग्जाम है वो जल्दी ही आपको अवेलेबल करा दी जाएगी। इसके अलावा आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। ऑनलाइन अप्लाई आप कैसे कर सकते हैं तो फ्रेंड्स इसका वीडियो आपको जल्दी ही अवेलेबल कराया जाएगा। ओपनिंग डेट जो है फ्रेंड्स यहाँ पर रजिस्ट्रेशन पोर्टल की वो थर्ड डे रहेगी publication of notification in the employment newspaper. जैसे मान लीजिए आपका 1 से 7 तारीख को अगर आपका एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर जारी होता है तो उसके बाद फ्रेंड्स 3 दिन बाद आपका फॉर्म जो है स्टार्ट हो जाएगा। तो अभी फ्रेंड्स जो notification है ये फ्रेंड्स डीएपी की वेबसाइट पर जारी हुई है। अभी ये इसका notification आपका जैसे ही एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर रोजगार समाचार में आएगा उसके बाद हम आपको अलग से अपडेट करेंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स कैसे आप आवेदन कर सकते हैं ट्रेड्समैन स्किल के लिए उसके बारे में फ्रेंड्स हम बात करेंगे जैसे ही इसका अप्लाई का लिंक स्टार्ट होगा। एक पोस्ट के लिए ही आप इसमें आवेदन यहाँ पर कर सकते हैं। आपको फीस पे करनी है, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं और इसके लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए जो साइज है फोटो का वो आपको यहाँ पर दिया गया है। सिग्नेचर, आपके कास्ट सर्टिफिकेट से रिलेटेड जानकारी आपको देखने को मिल जाती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आप जो भी जानकारी चेक करना चाहते हैं, जो भी इंस्ट्रक्शंस को पढ़ना चाहते हैं तो इस notification में आपको ये सारी जानकारी देखने को मिल जाएगी।